हम आज तुम्हें सकंद माता की कथा सुनाते हैं पाबन कथा सुनाते हैं ताड कसुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं पंचम नोराते का हम विर्तांत बताते हैं ताड कसुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं करस्कंद माता का ध्रान हो जाएगा कल्यान ये कथा है बड़ी महा नोरातों के पाचवे दिन की कथा सुनाता हूं ताड का सुर राक्षस का मैं आतंक दिखाता हूं महा बली अभिमानी ताड का बड़ा असुर भारी चलबल और कपट था उसमें था अत्याचारी त्राही त्राही मच गई स्वर्ग में मचा तहा हाकार तीन लोकों में चाहत था उसका ही हो अधिकार चिन्ता में थे सारे देवता मान चुके थे हार बैठ गए थे हार स्विकारक करके बोला चाह उसके आगे क्या होता है अब बतलाते हैं भगतों तुम्हें बताते हैं ताड का सुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं कर संद मात का अधान ओ जाएगा कल्यान ओ जाएगा कल्यान ये कथा है बड़ी महान उस राक्षस का बद करने का काम न था आसान वीर बली बलशाली और था बहुत बड़ा बलवान शिवशंकर के पूत्र के हातों दी मर सकता था उसके सिवा कोई भी उससे लड़ नहीं सकता था सभी देवता आ जाते हैं पारवती के पास हात जोड कर मा के आगे विने करें अरदास कस्ट निवारो संकट तारो संकट में है प्राद सिवा आपके जगजन नीम कौन करें कल्यां सभी देवता थे कितने असहाए दिखाते हैं वो असहाए दिखाते हैं तड कसुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं करो संद माता का थान ओ जाएगा कल्यान ओ जाएगा कल्यान ये कथा है बड़ी महान युद्ध कला मैंने पुड़ना थे बालक वो कारति के बाला पन सकंद का था ताल कसूर अजे शकंद माता का रूप धर फिर पारवती माने पुत्र को अपने युद्ध कला वो चली है सिकलाने अस्त्र शस्त्र की कला सिखाती रण में रण कौशल कैसे खीड किया जाता है दुश्मन का छलबल युद्ध कला रण नीति सिकाती कूट नीति कासार पुत्र के हाथों कैसे होगी असुर की देखो हार इसके आके क्या होता है वो बतलाते हैं भगतों वो बतलाते हैं ताड कसुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं कर सकंद माता का घ्ञान ओ जाएगा कल्यान ओ जाएगा कल्यान ये कथा है बड़ी महान सकंद माता से सीख लिया जब युद कला का घ्ञान ताड कसुर का वद करने की लीथी मन मेठान विजय भाव का पूत्र को अपने मान दिया बरदान वद करके फिर ताड कसुर को करो जगत कल्यान चले खोज में ताड कसुर की कारतिके भगवान पारवती माता का देवता करने लगे घुणगान ताड कसुर ने सुनी सूचन करने लगा अट हास असते हुए वो कारतिके का करने लगा उपहास कैसे यूद चिड़ा था उनमें वो बतलाते हैं भगतों वो बतलाते हैं ताल कसुर नामक राक्षस का अंत दिखाते हैं हम कथा सुनाते हैं करो संद मात का थान ओ जाएगा कल्यान ओ जाएगा कल्यान ये कथा है बड़ी महान बाणों से बाणों की वर्षा तलवारों के बार ताल कसुर की सेना कहोने लगा था फिर संघार कट कट शीश गिरे असरों के मच गया हाहाकार गूझ रही ती स्वर्ग लोक में बाणों की टंकार वर्ष तलक वो लड़ते रहे थे दोनों ही रणवी चली कदाएं दोनों तरफ से चले तीर बेती अंत मेहार हुई राक्षस की जीत गए कार्थिके अपनी मा को दिया पूत्र ने अपनी जीत कशे स्वर्ग लोक में पुश्पों की बरसात दिखाते हैं हाँ बरसात दिखाते हैं ताड कसुर नामक राक्षस का अंत बताते हैं हम कथा सुनाते हैं कर संद माता का थान ओ जाएगा कल्यान ओ जाएगा कल्यान ये तथा है बड़ी मामा पारवती माता ही भगतो सकंद मा कहलाई गौरी महेश्वरी और हिमाले पुत्री कहलाई नवराते के पाचवे दिन में पूजन है होता किरपा करती मा का जगत में जैकारा लगता विधी पूरवक जोबी मा का पूजन करता है सुकवई भवधन धान सभी कुछ उसको मिलता है सकंद माता के किरपा से फिर सुखी रहे संतान मा है तयालू मा किरपालू मा है बड़ी महान आत जोड सुक देव चरण में शीष नवाते हैं ताड कसुर नामक राक्षस का अंत बताते हैं अमकता सुनाते हैं अमकता सुनाते हैं आत जोड़ी से खब बताते हैं